नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सबका मेरे चैनल Naveen Health Care में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कोरोना वायरस इन्फेक्शन के बारे में। यह क्या होता है, यह कैसे फैलता है, इसका लक्षण क्या होता है, इससे बचने का उपाय क्या है, इसका treatment kya hota hai. लेकिन सबसे पहले हम आपको याद दिलाना चाहते हैं कि आपने अभी तक मेरे चैनल Naveen Health Care को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली सभी वीडियो आप तक जरूर पहुँचे। चलिए दोस्तों, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि यह क्या होता है। तो दोस्तों, यह एक वायरस होता है जो विभिन्न प्रकार के विषाणुओं का एक समूह है जो स्तनधारियों और पक्षियों में रोग उत्पन्न करता है। यह एक आरएनए वायरस होता है जिसके कारण मनुष्य में श्वसन तंत्र इन्फेक्शन पैदा होता है, जिसके कारण सर्दी, खांसी, बुखार, सांस लेने में तकलीफ, सांस लेने में तकलीफ, गले में सूजन, गले में खराश इत्यादि लक्षण देखने को मिलता है। चलिए दोस्तों, अब हम यह जान लेते हैं कि यह वायरस failta kaise hai. तो दोस्तों, यह वायरस हवा के जरिए एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। जैसे कि जब कोई व्यक्ति एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं तो सूक्ष्म कणों के जरिए यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। चलिए दोस्तों, अब हम इसके लक्षण की बात कर लेते हैं। तो इसका लक्षण कुछ इस प्रकार है, जैसे कि सर्दी, खांसी, बुखार, सांस लेने में तकलीफ, गले में खराश, गले में सूजन, बॉडी पेन, वीकनेस इसका कुछ प्रमुख लक्षण है। चलिए दोस्तों, अब हम यह जान लेते हैं कि इस वायरस से कैसे बचा जाए। तो दोस्तों, कम से कम एक मीटर की दूरी बनाए बनाए रखें, सार्वजनिक स्थानों पर मास्क लगाएं, खुले वातावरण में सैर करें, हवादार जगहों को चुनें, बार बार हाथ को बार बार हाथों को साबुन से धोते रहें, सैनिटाइज़र का उपयोग करें तथा कोविड वैक्सीन ज़रूर लगवाएं। चलिए दोस्तों, अब हम इसके treatment की बात कर लेते हैं। तो एलोपैथिक मेडिसिन में इसका treatment कुछ इस प्रकार है। अगर पेशेंट सीरियस हो तो सबसे पहले हमें रेमडेसिविर इंजेक्शन की ज़रूरत पड़ती है, जिससे कि कोरोना के मरीजों को के खतरों को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। अगर हम इसके बेसिक treatment की बात करें तो सबसे पहले हमें पैरासीटामोल टेबलेट की ज़रूरत पड़ती है। इसके साथ साथ कुछ अन्य दवाइयाँ भी दी जाती है, जैसे कि vitamin C, vitamin D, zinc, steroid तथा एक एंटीबायोटिक की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि एथ्रोमाइसिन हो या डॉक्सीसाइक्लिन हो। इसके साथ साथ कुछ अन्य ड्रग्स भी दिया जाता है, जैसे कि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन हो या आइवरमेक्टिन टेबलेट हो। इसके साथ साथ कुछ नियमों को भी फॉलो करना पड़ता है, जैसे कि हमारा ऑक्सीजन लेवल नॉर्मल रहना चाहिए, हार्ट बीट नॉर्मल रहना चाहिए, बीपी नॉर्मल रहना चाहिए। अगर पेशेंट में सांस लेने में तकलीफ़ हो तो नेबुलाइज़र भी दिया जा सकता है। तो दोस्तों, इस प्रकार कुछ कोरोना का treatment दिया जाता है। तो दोस्तों, इस video में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। अगर हमारे video आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना ना भूलें। हमारे द्वारा दी गई जानकारी का उपयोग किसी भी स्वास्थ्य संबंधी समस्या के लिए नहीं करें। किसी प्रकार की समस्या के लिए अपने चिकित्सक से संपर्क करें। Thank you watching for this video.